नमस्कार, sanju Ka kitchen में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं मिर्ची। ये कभी कभार ऐसा होता है कि मार्केट से हमारे घरों में मिर्ची आ जाती है, वो कम तीखी होती है तो उसको यूज करना बहुत मुश्किल हो जाता है। सब्जी वगैरह में डालते हैं लेकिन सब्जी तीखी नहीं होती है, तो हम क्या करेंगे, इस मिर्ची को थोड़ा मसाले में हम थोड़ा अचार की तरह इसे बना लेंगे तो ये हमारी मिर्ची अच्छे से यूज हो सकती है खाने में। और इसको बनाने के लिए ये हमने मिर्ची ले ली है और ये ग्रीन वाली मिर्ची, ये मिर्ची बहुत तीखी होती है जो आप लोगों के सामने दिख रही होगी। और जो हमने पहले मिर्ची दिखाई थी वो बिल्कुल तीखी नहीं, वो कई दिन की रखी हुई थी तो उसमें कुछ रेड हो गई हैं, कुछ ब्लैक हो गई हैं। तो ये जब भी कभी मार्केट से ख़रीदें इस तरीके की मिर्ची ख़रीदें। और ये देखिए हमने मिर्ची ले ली है और इन्हें अच्छे से हम धुल के इनके जो डंठल होते हैं वो हमने हटा दिए हैं, रिमूव कर दिए हैं और ये और साफ़ हो गए हैं, धुल लिया है और इसका पानी भी ड्राई हो गया है। और अगर आपकी मिर्ची आप दो टुकड़ों में करना चाहती हैं तो इसे आप सीजर से दो टुकड़ों में कर लीजिए, अगर आप नहीं करना चाहती तो मत करिए, कोई दिक्कत नहीं है। उसमें बनाने के लिए हमने कुछ मसाले ले लिए हैं। मसाले में हमने एक चम्मच ले ली है जीरा, एक चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच राई, एक चम्मच आधा चम्मच सौंफ और थोड़ी सी वो कालू सरसों ले ली है और थोड़ी सी हमने ली है मेथी दाना। इन मसालों को हल्का सा हमें रोस्ट कर लेना है, भून लेना है। जब ये भुन जाते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं इन्हें भूनना है, हल्का सा भून लेना है। और उसी पैन को हम रख देते हैं उस साफ करके। इसी बर्तन में हम थोड़ा सा डालेंगे मस्टर्ड ऑयल। आप थोड़ा इससे ज़्यादा भी डाल सकती हैं, ज़्यादा दिन रखने की ज़रूरत हो तो। और लिए हम थोड़ी पिंच भर की हींग ले ली है और काला नमक, ये मेरे पास खड़ा नमक था, आप पिसा ले लीजिएगा। और जब ये हमारा तेल थोड़ा सा गर्म हो जाता है तो हम सारी मिर्ची को इसी के अंदर ऐड कर देंगे। और मिर्चियों में पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए, इनको ड्राई कर लेना है धुलने के बाद। और इस तरीके से हम चला देंगे ये मिर्चियों को और पकने देते हैं थोड़ी देर के लिए। और तब तक वो हम जो मसाले हैं वो भून के रख लेते हैं। इसमें डाल देते हैं एक चम्मच भर के हल्दी पाउडर, तो इससे कलर अच्छा आ जाएगा और देखने में और स्वादिष्ट भी लगेंगी इससे हल्दी से। और ये डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। धीरे धीरे पकती रहेंगी, हम मसाले जो हैं मिलाते रहेंगे। ये बहुत जल्दी भी पक जाती हैं, इन्हें ज़्यादा समय नहीं लगता है पकने में। इनको ढक के हम थोड़ी देर पकाएंगे, स्लो आंच पे ही पकाएंगे इन्हें। तब तक मसाला भून के तैयार कर लेती हूँ। ये हमने मसाला भून लिया, बहुत मसाले को हमने बारीक नहीं किया है, दरदरा सा किया है। और ये देखिए पक गए तो इन्हें हम चला देंगे तो ये सारे मिर्ची जो है सारे एक जैसे पक के तैयार हो जाएंगे। और थोड़ी देर और इन्हें ढक के पका लेती हूँ, बीच में चलाते जाएंगे। देखिए कलर भी चेंज हो गया, हमारी मिर्ची पक गई है।
इस तरीके से मिर्ची पका लेंगे तो ये हम दाल के साथ भी खा सकते हैं, अगर चटनी में भी पीस सकते हैं। इसमें डाल देंगे थोड़ा सा आमचूर पाउडर, पिसी खटाई और ये मसाले, सारे मसालों को मिला देंगे इसी में और बहुत टेस्टी से मिर्ची बन, ये टेस्टी से मिर्ची बनके तैयार हो गई हैं। आप इसे दाल के साथ खा सकते हैं, सब्जी के साथ भी खा सकते हैं। इससे आप चटनी भी पी सकते हैं, बहुत ही टेस्टी बनती है चटनी इससे। और अगर मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। साइड में लगे बेल के आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि आने वाली कोई भी नोटिफिकेशन आपसे मिस नहीं होगी। और इसे आप ड्राई कंटेनर में रखना है, जिसमें आप कंटेनर जिसमें रखना उसको धुल के सुखा लेना, तभी इसको रखना है। ये आपके मिर्ची 20 दिन तक ख़राब नहीं होंगे। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.